ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरी Bhakti Bhavna YouTube channel पर। दोस्तों, होली वाले दिन बन रहा है महाशुभ संयोग। होली से पहले ही कई राशियाँ हो चुकी हैं बेहद ही भाग्यशाली। कई राशियों के शुभ योग शुरू हो चुके हैं और होली वाले दिन, होली वाले दिन तो बहुत ही अच्छा योग बना हुआ है। होलिका दहन वाले दिन क्या उपाय करने हैं, होली वाले दिन कौन कौन सी राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, ये जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। जो भी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबाएं और साथ ही कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखिएगा। दोस्तों, होली का पर्व बड़ा ही पवित्र पर्व है। होली के दिन भगवान विष्णु, भगवान शिव और नरसिंह भगवान की विशेष रूप से पूजा की जाती है। होली के दिन आप भगवान शिव का अभिषेक करें अपनी इच्छा बोल करके। भगवान शिव को आप नैवेद्य अर्पण करें, पुष्प अर्पण करें, बेलपत्र अर्पण करें और साथ ही गेहूं की बाली, गेहूं की जो बाली होती है वह भगवान को जरूर चढ़ाएं। साथ ही इस दिन भगवान को साबुत चावल चढ़ाएं और गोमती चक्र भगवान को जरूर समर्पित करें। भगवान के सामने दीपक जलाएं। भगवान विष्णु का इस दिन पूजन करें, लड्डू गोपाल जी को स्नान कराएं, लड्डू गोपाल जी के सामने तुलसी पत्र अर्पण करें, केले का फल अर्पण करें, भगवान के सामने सत्यनारायण भगवान की कथा का श्रवण करें, मनोकामना आपकी पूरी होगी। इस दिन रात को जब होलिका दहन हो रहा हो तो उस समय आपको क्या करना है, पांच बूंदी के जो लड्डू होते हैं वो आपको ले लेने हैं और प्रत्येक बूंदी के लड्डू पर दो दो लौंग लगा देनी है। उस पर आप रोली का टीका लगाएंगे और सभी हाथ लगाएंगे जितने भी परिवार के सदस्य हैं, और जिसकी इच्छा पूरी नहीं हो पा रही है वो अपने हाथ से जा करके होलिका दहन में डाल दे परिक्रमा करके। ये एक नारियल ले लें पानी वाला और साथ ही एक पान का पत्ता उसमें बांध करके वो भी डाल सकते हैं, और नहीं तो आप सूखा गोला ले लें जो जिस ग्रेवी उसमें खीर में डालते हैं घिस करके, वो सूखा वाला गोला, और उसमें पांच प्रकार की मिठाई, पांच प्रकार का अनाज रख करके और उसका मुख बंद करके जिस व्यक्ति की मनोकामना कोई भी पूरी नहीं हो पा रही उसके ऊपर सात बार उसार करके और होलिका दहन में डाल देना चाहिए। होली की जो राख होती है बड़ी पवित्र होती है, वह राख ला करके जरूर रखनी चाहिए। और भगवान शिव का अभिषेक करते समय प्रतिदिन उसमें से थोड़ा सा राख आपको उस जल में मिला देनी है जिससे अभिषेक करेंगे, इससे मनोकामना आपकी पूरी होगी। दोस्तों, सूर्यदेव उच्च राशि में प्रवेश जब करेंगे तो बहुत ही अच्छा योग बनेगा। साथ ही शुक्र, गुरु और शनि बहुत ही अच्छी स्थिति में रहेंगे, जिसकी वजह से मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, Singh Rashi, kanya rashi, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि, ये राशियां हैं जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहेंगी। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा रहेगा। तो योग बहुत ही अच्छे बने हुए हैं। इस दिन पितरों की पूजा भी करें, पितरों के नाम से दान पुण्य भी करें, पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा करें। तो ये उपाय बहुत ही चमत्कारी हैं, आप ये उपाय जरूर करें। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही कमेंट में जय महाकाल जरूर लिखिएगा। जय महाकाल।